हाय एवरीवन, आज हमारा DBT JRF PYQ practice session का फर्स्ट डे है और हमारा जो पहला टॉपिक है वो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का टॉपिक है replication, और उसी पे हमें pyqs आज देखने हैं। Replication पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुकी हूँ उनकी शॉर्ट नोट्स के साथ, सो आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी क्योंकि इसमें लगभग सारा टॉपिक कवर है। तो हम लोग PYQ की बात करें तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है which one of the following enzyme, इसमें से कौन सा enzyme helps the DNA to overcome the tension generated by the unwinding during replication. अब आपने replication पढ़ा होगा तो आपको मालूम है सबसे पहले क्या होता है कि जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है, इस डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को सबसे पहले हम क्या करते हैं, सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट करते हैं। और सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट करने के लिए जो पहला काम होता है वो क्या होता है, डीएनए की अनवाइंडिंग। और अनवाइंडिंग कौन करता है आपको मालूम है, हेलिकेज अनवाइंडिंग करता है। अभी आंसर नहीं बताया मैंने, ये हेलिकेज क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड्स को ब्रेक करके अनवाइंड करता है। ये कौन से बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड। और इन हाइड्रोजन बॉन्ड्स को सही करने के लिए, तोड़ने के लिए, मतलब ब्रेक करने के लिए कौन काम करता है, हेलिकेज काम करता है। उसके बाद ये सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट हो गया। अब क्या होता है, जब हेलिकेज ये काम कर रहा होता है तो इस काम के दौरान जहाँ से ये ब्रेक करना शुरू करता है हाइड्रोजन बॉन्ड को, पीछे की तरफ एक सुपर कॉइलिंग, मतलब और ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, तो उसको बोलते हैं सुपर कॉइलिंग, ठीक है। और वो जो सुपर कॉइलिंग होती है, उस सुपर कॉइलिंग को टेंशन भी हम बोल सकते हैं। और इस टेंशन को ओवरकम करने के लिए, मतलब इस टेंशन को कम करने के लिए जो एंजाइम काम करता है वो कौन काम करता है, वो काम करता है भाई टोपोआइसोमरेज। कौन काम करता है, टोपोआइसोमरेज। ये एक तरीके का न्यूक्लिएज है। क्या है ये, न्यूक्लिएज है। और ये न्यूक्लिएज जो है वो क्या करता है, वो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को ब्रेक करता है। क्या ब्रेक करता है, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को ब्रेक करता है। और ये न्यूक्लिएज जो कि टोपोआइसोमरेज है, ये दो तरीके से हो सकता है। एक होता है टोपोआइसोमरेज वन और एक होता है टोपोआइसोमरेज टू, ठीक है। अब वन और टू को आप पता कैसे समझ सकते हैं, वन और टू को आप कैसे समझ सकते हैं, वन और टू कैसे समझ सकते हैं कि जो ये टोपोआइसोमरेज एक्चुअल में करता क्या है, ये क्या करता है, ये निक लगाता है। निक आप समझते होंगे, निक का मतलब होता है जैसे ये है मान लो, और इसने यहाँ पर बीच से थोड़ा सा कट कर दिया, यहाँ पे बीच से क्या कर दिया, थोड़ा सा कट कर दिया, ठीक है, उसको बोलते हैं हम निक, ओके। अब इस निक को जनरेट करना दो तरीके से हो सकता है, एक तो करता है फर्स्ट और एक करता है सेकंड। जो फर्स्ट करता है वो क्या करता है, सिंगल स्ट्रैंडेड निक लगाता है, और जो सेकंड लगाता है वो डबल स्ट्रैंडेड निक लगाता है। इतना आपको याद रखना है। तो आपको याद रखना है कि टेंशन को ओवरकम करने के लिए, मतलब सुपर कॉइलिंग को रोकने के लिए, सुपर कॉइलिंग को ओवरकम करने के लिए जो एंजाइम काम करता है वो कौन करता है, टोपोआइसोमरेज, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये बताता है कि which enzyme will digest RNA, RNA digestion. अब नाम से पहले बात तो मुझे, मुझे लग रहा है समझ जाना चाहिए कि कुछ तो आरएनएज होगा, आरएनए डाइजेस्ट करो तो आरएनएज होगा, तो या तो ये हो सकता है या तो ये हो सकता है, ठीक है। अब in a DNA RNA hybrid, DNA RNA hybrid में आरएनए को डाइजेस्ट कौन करता है? अब यहाँ पर इन्होंने एक स्पेसिफिसिटी दे दी कि डीएनए आरएनए हाइब्रिड है भाई, और यहाँ पर ये आरएनए को डाइजेस्ट कर रहा है। देखो इसका आंसर होगा आरएनएज एच। क्या होगा? RNase H. जो आरएनएज एच है, इसमें जो एच दिखा रहा है ना, एच, ये एच आपको दिखाता है हाइब्रिड। क्या दिखाता है? हाइब्रिड, ठीक है। और ये जो हाइब्रिड कंडीशन है, ये किसकी हाइब्रिड कंडीशन है? डीएनए आरएनए हाइब्रिड की। देखो क्या होता है, को बता देते हैं। नॉर्मली क्या होता है कि जब आरएनए प्राइमर लगता है, क्या लगता है? आरएनए प्राइमर लगता है डीएनए स्ट्रैंड पे, जो डीएनए का टेम्पलेट होता है उस डीएनए टेम्पलेट पे जब आरएनए प्राइमर लगता है तो ये प्राइमर जो है थ्री प्राइम ओएच प्रोवाइड कराता है किसको? थ्री प्राइम ओएच प्रोवाइड कराता है डीएनए पॉलीमरेज को, और डीएनए पॉलीमरेज फिर आगे अपना कंटिन्यू काम करता है five prime to three prime, ठीक है। अब होगा क्या कि जब सारा काम हो जाएगा तो इस प्राइमर को तो रिमूव करना पड़ेगा ना, तो इस प्राइमर को रिमूव करने के लिए भाई आरएनए देखो डीएनए से थोड़े थोड़ा सा तो जुड़ेगा ना, ये जो प्राइमर है ये आरएनए है और ये जो टेम्पलेट है वो डीएनए है, तो ये आरएनए डीएनए हाइब्रिड हो गया। और ये जो डीएनए आरएनए हाइब्रिड है, इस हाइब्रिड को तोड़ने के लिए कौन सा एंजाइम काम करेगा? वो काम करेगा आरएनएज एच। ये आपको याद रखना है, ओके। बस समझ में आ गई ना, ओके। अब देखो कि हाँ एक बात और कि ये आरएनएज एच जो है वो यहाँ तक तो मतलब पूरा तो आरएनए को रिमूव कर देगा, लेकिन जो लास्ट वाला न्यूक्लियोटाइड होगा ना, लास्ट वाला, इस न्यूक्लियोटाइड को आरएनएज एच रिमूव नहीं करेगा, आप याद याद रखेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है during eukaryotic replication degrades the RNA primer by five prime to three prime exonuclease activity. अब वो ये बोल रहा है, इसको मैं थोड़ा सा आपको अच्छे से समझाती हूँ। देखो क्या बोल रहा है ये, ये बोल रहा है यूकैरियोटिक रेप्लिकेशन में degrade the RNA primer by five prime to three prime exonuclease activity. अब यहाँ पर तीन नाम दे रखे हैं, देखो एक दे रखा है आरएनएज एच वन, एक दे रखा है टोपोआइसोमरेज सेकेंड बी, एक दे रखा है तुम्हारे पास डीएनए पॉलीमरेज फाइव। देखो डीएनए पॉलीमरेज फाइव के बारे में मैंने आपको बताया था, ये ट्रांसलेशन डीएनए सिंथेसिस में काम करता है, तो इसको तो पहले हटा दो। अगला है RNase H one. RNase H one जो है देखो ये प्राइमर रिमूवल में काम तो आता है, लेकिन ये five prime to three prime exonuclease activity के साथ नहीं होता है। बात समझे? ये क्या करता है, ये five prime to three prime exonuclease activity के साथ नहीं है, five prime to three prime exonuclease की एक्टिविटी के साथ जो होता है वो होता है फैन वन। फैन वन का मतलब क्या होता है? फ्लैप एंडोन्यूक्लिएज। क्या होता है? फ्लैप एंडोन्यूक्लिएज वन। तो इसी के पास होती है five prime to three prime exonuclease activity. Topoisomerase second का काम मैंने अभी आपको बता ही दिया है, ये डबल स्टैंडर्ड निक लगाता है और सुपर कॉइलिंग को रिमूव करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है during replication डीएनए पॉलीमरेज क्या करता है? डीएनए पॉलीमरेज REPLICATION के दौरान क्या ही करता होगा भाई, बताइए, आप खुद देख लीजिए इसमें। अच्छा, मैंने आपको जब कल, अ, जो REPLICATION की जो मैंने वीडियो बनाई थी, मैंने उसमें बताया आपको कि डीएनए पॉलीमरेज, डीएनए जो पॉलीमरेज है वो खुद से काम नहीं करता है। खुद से काम नहीं करता है मतलब जो डी नोवो सिंथेसिस होती है वो नहीं होती है, मतलब नया डीएनए खुद से नहीं बनाएगा। तो खुद से नहीं बनाएगा तो कौन बनाएगा? खुद से नहीं बनाएगा तो इसको चाहिए थ्री प्राइम ओ एच, और ये थ्री प्राइम ओ एच इसको देता कौन है? इसको देता है प्राइमर। कौन देता है? प्राइमर देता है। तो इसमें क्या दे रखा है? During replication DNA polymerase can initiate DNA synthesis? No. Can, can not initiate DNA synthesis? De novo? Yes. De novo का मतलब ये होता है नया बनाना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया? सेकंड। सिंथेसाइज, अगला भी पढ़ लेते हैं, synthesis DNA in three prime to five prime direction, नहीं, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम चलता है। अनवाइंड डीएनए, नहीं, डीएनए पॉलीमरेज अनवाइंड नहीं करता है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो गया? सेकंड वाला। ग्रेट। अगला हमारा सवाल है, अगला सवाल है, देखते हैं कि DNA replication require DNA topoisomerase किस लिए होता है? आप लोग अभी समझ गए हैं, सुपर कॉइलिंग रिमूव करने के लिए। To remove the super coiling of DNA that accumulates at the end of growing replication fork. Replication fork आपको बताया था ना मैंने, एक मिनट रुकना, देखो REPLICATION फॉर्क क्या होता है समझो। REPLICATION फॉर्क ये होता है, जैसे ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए है ना, अब डबल स्टैंडर्ड डीएनए में हेलिकेज आएगा और हेलिकेज क्या करेगा आके मालूम है, हेलिकेज क्या करेगा, इसको सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट करना शुरू कर देगा। तो ये जो श-, ये जो बनी है ना, ये वाई शेप जो स्ट्रक्चर बना है, इसी वाई शेप स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं REPLICATION फॉर्क। क्या बोलते हैं? REPLICATION fork. अब ये तो एक तरफ से दिख रहा है, दूसरी तरफ से भी ऐसा ही होता है सेम, ये ऐसा, ये ऐसा, ठीक है, ये ऐसा, ये आपको बता चुकी हूँ मैं कल। आगे देखो, तो इसमें क्या बोला है, इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि DNA replication required DNA topoisomerase, uh, to remove the supercoiling of the DNA that accumulates at the end of growing replication fork. कहाँ पर एक्यूमुलेट हो जाता है? जहाँ पर जो ग्रोइंग, uh, REPLICATION फॉर्क होती है वहाँ पर, उसके एंड पे। You wish to perform a PCR amplification of a gene. PCR जानते हैं? पीसीआर भी आपको मालूम होना चाहिए। पीसीआर क्या है? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन है। ये क्या करता है? ये जो भी आपका जो भी डीएनए मॉलिक्यूल है, जो, जो भी डीएनए सैंपल है, उसको एम्पलीफाई करने के काम आता है, ठीक है। जो, जो भी जीन ऑफ इंटरेस्ट है, of a gene that has been provide to you in a six K B plasmid vector. अब आपने थोड़ा सा मेथड पढ़ा होगा तो आपको प्लाज्मिड वेक्टर के बारे में पता होगा। प्लाज्मिड वेक्टर क्या होते हैं? प्लाज्मिड वेक्टर जो होते हैं वो बैक्टीरिया में कुछ एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए मटेरियल होते हैं जो कि डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर होते हैं और उनको हम कहते हैं प्लाज्मिड। डिफरेंट तरीके के होते हैं और वो एक वेक्टर की तरह काम करते हैं, ठीक है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी अगर आपने पढ़ी होगी तो आपको पता होगा। Why will you not use, not use topoisomerase in your PCR reaction mix? तो अब वो बोल रहा है कि पीसीआर में आप टोपोआइसोमरेज क्यों यूज नहीं करते हैं।
इतना सारा फालतू में दे दिया, इतना बड़ा फालतू में दे दिया। सीधा सिंपल इसने, इन्होंने ये बोला है कि टोपो आइसोमरेज का यूज़ आप पीसीआर में क्यों नहीं करते। तो अगर आपको मालूम है भाई कि पीसीआर क्या है, पीसीआर में देखो, पीसीआर में मैं यहाँ थोड़ा सा डाउनवर्ड जा रही हूँ, पीसीआर जो है उसमें तीन वो होती हैं, स्टेप्स होती हैं। पहला जो स्टेप होता है वो होता है हमारा डीनेचुरेशन। क्या होता है? डीनेचुरेशन। दूसरा जो होता है वो होता है एनीलिंग, एनीलिंग। और तीसरा जो होता है हमारा वो होता है एक्सटेंशन, एक्सटेंशन, ठीक है, एक्सटेंशन, एन लगा दो भाई, ठीक है। अब ये जो तीन प्रोसेस है इसमें डीनेचुरेशन पता क्या होता है? डीनेचुरेशन में डबल स्टैंडर्ड को सिंगल स्टैंड में कन्वर्ट किया जाता है। एनीलिंग में क्या किया जाता है? एनीलिंग में प्राइमर जोड़े जाते हैं दोनों तरफ, दो तरफ जोड़े जाते हैं, इस पर भी वीडियो बनाएंगे। और एक्सटेंशन में क्या किया जाता है? एक्सटेंशन में फिर वो प्राइमर जो है उस, उस प्राइमर से पॉलीमरेज आकर के उसको आगे की तरफ मूव करा जाता है, जैसे REPLICATION में होता है नॉर्मली। अब डिफरेंस क्या है फिर आप कहेंगे तो सेम है, लेकिन इसमें डिफरेंस ये है बाबू कि ये कहाँ गया, यहाँ लिखते हैं, जगह नहीं है तो आपकी बार से एक्स्ट्रा पेज छोड़ा करेंगे। तो क्या है इसमें जो होता है उसमें जो फर्स्ट स्टेज है ना डीनेचुरेशन, इस डीनेचुरेशन की प्रोसेस को करते हैं हम हाई डिग्री टेम्परेचर पे। कितना? कम से कम 94 से 95 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे इसको डीनेचुरेट किया जाता है। तो जब हम हाई डिग्री टेम्परेचर यूज़ कर रहे हैं, हाई टेम्परेचर यूज़ कर रहे हैं बेटा, तो फिर हमें क्यों सुपर कॉइल रिमूव करने की जरूरत पड़ेगी? उसी से वो डायरेक्ट ही रिमूव हो जाएगा, क्योंकि यहाँ तो हेलिकेस काम नहीं कर रहा, टोपोआइसोमरेज काम कर रहा था। कब काम कर रहा था? जब हेलिकेस काम कर रहा था और, अ, जो है सुपर कॉइलिंग आई थी। लेकिन अब तो हम हाई टेम्परेचर पे काम कर रहे हैं तो सुपर कॉइलिंग तो आएगी नहीं। तो हमें पीसीआर के दौरान पर हमें टोपोआइसोमरेज यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब ये पूछ रहा है कि भाई ऐसा क्यों है, आंसर बताओ। अब पढ़ो। Denaturation steps in the PCR protocol precludes formation of supercoil. अगला क्या है? Reaction buffer has a pH that denatures DNA and avoid supercoiling. भाई हमें रिएक्शन बफर से क्या ही मतलब है यहाँ पे बताओ, ये गलत है, नहीं है इसका मतलब। Taq polymerase has innate topoisomerase activity, जी नहीं। अभी आप पूछेंगे टैक पॉलीमरेज क्या है, तो वहाँ पर जब नॉर्मल REPLICATION में हम जो पॉलीमरेज यूज़ करते हैं ना, उसकी जगह पे टैक पॉलीमरेज काम करता है पीसीआर में। और जो टैक पॉलीमरेज होता है ना वो बहुत हाई डिग्री टेम्परेचर पे काम करता है, कम से कम चौरानवे डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे काम करता है ये। और टैक पॉलीमरेज हमें मिलता कहाँ से है मालूम है? एक बैक्टीरिया होता है थर्मस एक्वाटिकस, और थर्मस एक्वाटिकस बैक्टीरिया से ही हमें टैक पॉलीमरेज मिलता है। वो एक तरीके के साथ आर्की बैक्टीरियल की कैटेगरी में आता है, ठीक है।
अब अगला जो इसमें दे रखा है, the five prime three prime exonuclease activity of Taq polymerase does not allow super coiling. जी नहीं है, ऐसा भी नहीं है। तो हमारा फिर आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला कि जो डीनेचुरेशन स्टेप है जो कि हाई डिग्री टेम्परेचर पे होती है, उसमें the PCR protocol precludes formation of super coil. तो वहीं पर उसको रोक दिया जाता है। क्यों? क्योंकि हम हाई टेम्परेचर यूज कर रहे हैं। Okay, so next question guys, I hope कि आपको थोड़ा समझ में आ रहा होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बता दीजिए ताकि उस चीज़ को मैं इंप्रूव कर लूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है द टीलोमरेज एंजाइम इज. भाई टीलोमरेज एंजाइम मुझे लगता है सबने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो भी कोई बात नहीं है। टीलोमरेज आपको पता होगा कि जो यूकैरियोट्स होते हैं ना, यूकैरियोट्स, उस यूकैरियोट्स में एक एंड रेप्लिकेशन प्रॉब्लम नाम की एक चीज़ होती है। एंड रेप्लिकेशन प्रॉब्लम ये कब होती है? ये तब होती है जब हम प्राइमर रिमूव करते हैं। जब हम प्राइमर रिमूव करते हैं ना, तो प्राइमर रिमूवल के टाइम पे उसके बाद जो अगर हमने उसको दोबारा से सही नहीं किया प्राइमर रिमूवल के बाद, तो वो धीरे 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 डीएनए छोटा होता चला जाएगा, और जब डीएनए छोटा होता चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक टाइम पे वो ख़त्म ही हो जाना है, तो फिर तो बहुत जल्दी जल्दी चेंजेस होंगे। तो ऐसा बचाने के लिए एक एंजाइम काम करता है टीलोमरेज, और ये एंजाइम कहाँ पर काम करता है? टीलोमर वाले रीजन पे काम करता है। किस पे काम करता है? टीलोमर वाले रीजन पे काम करता है। जो टीलोमरेज एंजाइम है वो डीएनए के टीलोमर मतलब एंड वाले काम, एंड वाले पॉइंट पे काम करता है। ये एक तरीके का रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। आपने एंजाइम मैंने रेप्लिकेशन की वीडियो में सबसे पहले ही बताया कि what is the reverse transcriptase enzyme. तो जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है, और यही रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम टीलोमर, जो टीलोमरेज है वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की तरह काम करता है। याद रखेंगे। अगल मतलब है क्या एक तरीके से ये आपका जो एंजाइम क्या हो जाएगा कि the DNA dependent DNA polymerase, जी नहीं, ये आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है, ठीक है, याद रखेंगे। टीलोमर क्या है? टीलोमरेज एंजाइम क्या है? आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है। इसके पास अपना खुद का आरएनए होता है जिसको टेम्पलेट मान करके ये डीएनए बनाता है, बात समझे। तो ये एक तरीके का डीएनए डिपेंडेंट डीएनए आरएनए पॉलीमरेज है? बिल्कुल भी नहीं। क्या ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है? हाँ जी बिल्कुल। आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है? जी नहीं। तो ये क्या है? ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की तरह काम करता है और ये आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है, याद रखेंगे। Okay, next question. Next question है हमारा which enzyme या which one among the following is a nuclease. क्या होता है इसमें से कौन सा न्यूक्लिएज है?
बोले। हेलिकेज न्यूक्लियस है क्या? नहीं, हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ता है, बिल्कुल भी नहीं। पॉलीमरेज क्या न्यूक्लियस है क्या? नहीं, ये तो पॉलीमराइजेशन करता है। लाइगेज न्यूक्लियस है क्या? नहीं, ये तो सीलिंग का काम करता है। सीलिंग का मतलब जैसे अगर दो, जैसे दो ओकाजाकी फ्रेगमेंट मैंने आपको बताया थे रेप्लिकेशन में, ओकाजाकी फ्रेगमेंट को अगर सील करना होता है या फिर जब प्राइमर रिमूवल के बाद जो बनता है उसको सील करना होता है, तो सीलिंग, गैप सीलिंग का जो काम करता है, निक सीलिंग का जो काम करता है वो लाइगेज करता है, या ना कि ये न्यूक्लियस है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डीएनए, डीएनएज वन। अब देखो डीएनएज वन भी होता है, टू भी होता है, डीएनएज वन भी होता है, टू भी होता है। वन और टू में क्या डिफरेंस है? वन और टू में डिफरेंस ये है कि ये जो वन होता है ना उसको डाइन्यूक्लियोटाइड की जरूरत होती है, जो टू होता है ना उसको dinucleotide, sorry I am sorry, dinucleotide नहीं, डाइवेलेंट कैटायंस, ठीक है। तो डीएनएस वन जो होता है उसको डाइवेलेंट कैटायन की जरूरत होती है, लेकिन सेकंड वाले को डाइवेलेंट कैटायन की जरूरत नहीं होती, ठीक है, ये याद रखेंगे। और दूसरी बात, एक और बात समझ लो कि जो डीएनएस वन होता है, जो डीएनएस वन होता है, डीएनएस वन जो होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड भी और डबल स्ट्रैंडेड भी दोनों कट लगाता है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि जो डीएनएस वन होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड और डबल स्ट्रैंडेड दोनों ही कट लगाता है। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारा, which one of the following is a critical for genome replication, ठीक है। तो जीनोम रेप्लिकेशन के लिए क्रिटिकल क्या है? <coughs> I am sorry, polymerase, ligase, helicase. भाई अभी तो हमने पढ़ा रेप्लिकेशन में क्या चाहिए, हेलिकेज चाहिए, हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ेगा, पॉलीमरेज चाहिए क्योंकि प्राइमर जो प्राइमरेज प्राइमेज होता है वो प्राइमर देता है और प्राइमर के साथ पॉलीमरेज थ्री प्राइम ओएच मिलकर के पॉलीमरेज आगे बढ़ा देता है। लाइगेज सबसे काम लास्ट में आता है, लाइगेज रीसीलिंग का काम करता है, ठीक है। तो तीनों ही चाहिए ना, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑल ऑफ द अबव. आगे देखो, आगे हमारा ninth question, the role of DNA ligase in DNA replication is. DNA replication में लाइगेज का क्या ही रोल है? अभी दो चार बार तो लाइगेज ही आ गया मेरे ख्याल से, रुक जाना। हाँ, अब the role of DNA ligase, तो अभी मैंने बताया क्या करता है, गैप सीलिंग का काम करता है। किसका काम करता है? गैप सीलिंग का काम करता है। तो अब देख लो इसमें क्या दे रखा हुआ है, addition of new nucleotide to the leading strand. जी नहीं, न्यू न्यूक्लियोटाइड क्यों जोड़ेगा ये? Addition of new nucleotide to lagging strand, जी नहीं। Formation of phosphodiester bond between three prime to five, three prime O H of the one Okazaki fragment and five prime phosphate of the next on the lagging strand. आपको बताया था ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहाँ पे होते हैं, लैगिंग पे, तो जोड़ेंगे कहाँ पे, लैगिंग पे। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, थर्ड। चलो फोर्थ भी पढ़ ही लेते हैं, वैसे तो आंसर मिल गया है। Base pairing of the template and newly formed DNA strand, तो जी नहीं, ये बेस पेयरिंग नहीं करता। तो आपका आंसर मिल गया आपको थर्ड वाला। अगला देखो, अगला जो है वो क्या है? Which of the following is not a feature of bacterial DNA replication? Answer क्या हो जाएगा भाई? बैक्टीरियल डीएनए तो समझ ही गए होंगे, प्रोकैरियोटिक वाला बात हो रही है। पूछ रहा है कि प्रोकैरियोटिक डीएनए रेप्लिकेशन का पार्ट नहीं है, तो सेमी कंजर्वेटिव ये तो बिल्कुल है, सेमी कॉन्टिन्यूअस ये भी बिल्कुल है, chain growth in the five prime to three prime direction ये भी बिल्कुल है। तो क्या नहीं है? यूनिडायरेक्शनल नहीं होता, क्योंकि हमने तो पढ़ा था ना कि क्या होता है, बाई डायरेक्शनल होता है, ये तो बहुत शुरुआत में ही बताया था आपको, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? यूनिडायरेक्शनल नहीं होता। ओके, ये बाकी ये आंसर नहीं है, लेकिन ये चीज़ें सही है। चलो अगला देखो, अगला है हमारा eleven number question, a class of temperature sensitive E coli mutant defective. Temperature sensitive E coli mutant है, टेम्परेचर सेंसिटिव का मतलब ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाओगे तो फिर बढ़ाओगे घटाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। Defective in DNA replication were identified that ceased replication immediately upon increase in temperature. Which of the following process are likely to be defective in this mutant? Temperature बढ़ाओगे तो जो ई कोलाई हैं, जो कि प्रोकैरियोट हैं, टेम्परेचर सेंसिटिव हैं, तो कौन सी प्रोसेस में रुकावट आएगी? तो सीधी सी बात है, जो पॉलीमराइजेशन की एक्टिविटी होगी ना, जो पॉलीमरेज करेंगे उसमें रुकावट आएगी। तो रुकावट कौन करता है? इलोंगेशन, सेग्रीगेशन, इनिशिएशन या टर्मिनेशन। तो क्या हो जाएगा आंसर? इलोंगेशन। इलोंगेशन में तो पॉलीमराइजेशन होता है, ठीक है। अगला है हमारा ट्वेल्थ नंबर। वाह, ये सवाल बहुत अच्छा है। देखो, for a tetranucleotide sequence, tetranucleotide का मतलब चार न्यूक्लियोटाइड की बात हो रही है। The number of possible combination of using A T G. अब देखो इसमें ना जो कोडॉन है ना, कोडॉन्स, कोडॉन्स होते हैं ना, उसकी बात हो रही है। और कोडॉन तुमको मालूम है कैसे होते हैं भाई? ट्रिपलेट होते हैं। ट्रिपलेट मतलब A G C, A G C C G A, ऐसे ऐसे तीन तीन होते हैं। लेकिन यहाँ पर किसकी बात हो रही है मालूम? यहाँ पर बात हो रही है टेट्रा न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस होंगे। ट्रिपलेट में होते हैं तीन और टेट्रा न्यूक्लियोटाइड में कितने हो जाएंगे? चार। मतलब उल्टा कर दिया इन्होंने। अब इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से समझो, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास जो कोडॉन की संख्या होती है वो कितनी होती है? चौंसठ, सिक्सटी फोर, जिसमें से तीन जो होते हैं स्टॉप निकल जाते हैं और सिक्सटी वन बचते हैं। लेकिन नंबर तो कितने होते हैं? सिक्सटी फोर टोटल होते हैं। ये कॉम्बिनेशन पता है कैसे बनाया गया था? ये कॉम्बिनेशन बनाया गया था कि जो चार न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, चार A G T C, A G T C चार होते हैं और ट्रिपलेट कितने होते हैं? तीन के। तो चार, चार और ये चार, फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्सटीन फोर जा कितना होता है? सिक्सटी फोर। ऐसे ये चार न्यूक्लियोटाइड के ट्रिपलेट कोड के सीक्वेंस तैयार किए। लेकिन अब इन्होंने कुछ और पूछा है, इन्होंने ना इसका पलट दिया है नंबर्स को। इन्होंने कहा टेट्रा न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस है और तीन को यूज करके बनाना है। तो पता है हम क्या करेंगे? Three into three into three into three ऐसे करेंगे। देखो कि टेट्रा न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस है, इसमें इसका मतलब कितनी बार लिखना है? चार बार। और यूज़ किस किस को करना है? ए टी जी, मतलब तीन को यूज़ करना है, मतलब हमें नंबर देखने हैं बस। तो हम क्या करेंगे? Three into three into three into three और आपका आंसर आ जाएगा, इसको इंटू कर लो, आंसर आ जाएगा कितना? एटी वन ठीक है? आंसर आ गया एटी वन ऐसे सारे सवाल, ऐसे वो कुछ भी दे दें, वो अगर पेंटान्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस दे दें और चार का यूज़ करा दें तो क्या करोगे? Five into five into five into five निकाल लोगे। ऐसे सवाल कर सकते हो, ठीक है? So next question next question हमारा आइडेंटिफाइड द इनकरेक्ट पेयर देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है करेक्ट है या इनकरेक्ट है ये भी देख लिया करो। इनकरेक्ट पूछा है तो डीएनएस वन पढ़ लेते हैं सबको। DNase one cleaves only double stranded DNA मुझे लग रहा है इसको अभी पहले ही पढ़ के आए हैं, पिछले क्वेश्चन में पढ़ के आए हैं कि डीएनएस वन को मैंने बताया था सिंगल स्टैंडर्ड भी क्लीव करता है डबल स्टैंड भी क्लीव करता है। तो पहले तो यही हमारा निकल गया कि ये इनकरेक्ट है। और भी देख लो अल्कलाइन फॉस्फेटेज जो अल्कलाइन फॉस्फेटेज अगर आपने मेथड पढ़ी होगी तो आपको पता होगा अल्कलाइन फॉस्फेटेज क्या करता है? फाइव प्राइम फॉस्फेट रिमूव करता है, ठीक है? डीएनए से फाइव प्राइम फॉस्फेट रिमूव करता है, बिल्कुल सही है। डीएनए पॉलीमरेज ट्रांसक्रिप्शन में काम, सॉरी आरएनए पॉलीमरेज है, ठीक है तो तो सही है फिर, आरएनए पॉलीमरेज ट्रांसक्रिप्शन में काम करता है। डीएनए पॉलीमरेज वन जो है वो निक ट्रांसलेशन में काम करता है, polymerase one, polymerase two, polymerase three होता है, इसमें वन जो होता है वो निक ट्रांसलेशन का काम करता है, ये भी सही है। इसका मतलब सही क्या नहीं है, डीएनए वन दोनों को क्लीव करता है, डबल स्टैंडर्ड भी सिंगल स्टैंड भी, तो यही हमारा आंसर हो गया। बाकी सब है तो सही, लेकिन हमारा आंसर नहीं है। अगला सवाल जैसे देखते हैं फटाफट, वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। ATP with gamma phosphate can be use for the which of the following types of reaction. कौन सी रिएक्शन जो है एटीपी और गामा थर्टी टू को यूज करती है, देख लेते हैं। अगला है हमारा all of option are correct, reverse transcription, end labelling और निक ट्रांसलेशन। ये आपने मेथड में देखो, ये सवाल मेथड का है, हम जैसे मेथड की टेक्निक डालेंगे, मतलब मेथड्स डालेंगे आपको बताएंगे। अभी जो इसका आंसर है वो है एंड लेबलिंग। जो एंड लेबलिंग की प्रोसेस की जाती है उसमें एटीपी और गामा थर्टी टू यूज़ किया जाता है, ठीक है। जो एंजाइम यूज़ होता है वो होता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज, याद रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज याद रख लो उसको, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल है, in the DNA methylation reaction mediated by S adenosyl methionine methyl transferase the nucleophilic species involves in. अरे भाई ये तो पता ही है आपको, अमाइन, ठीक है। अगला देखो, अंडर वाइंडिंग और ओवर वाइंडिंग ये भी पढ़ा हुआ है। अंडर वाइंडिंग और over winding of circular double stranded generated super coils only when it does not have any of the following. Under winding का मतलब क्या होता है, ओवर वाइंडिंग का मतलब क्या है, पहले तो ये समझ लो। सुपर कॉइलिंग अभी बताई थी। सुपर कॉइलिंग दो तरीके की होती है, देखो एक होती है निगेटिव सुपर कॉइलिंग और एक होती है पॉजिटिव सुपर कॉइलिंग। जब ज़्यादा मुड़ जाता है तो उसको बोलते हैं पॉजिटिव सुपर कॉइलिंग, और जब कॉइलिंग कम हो जाती है तो उसको बोलते हैं हम निगेटिव सुपर कॉइलिंग, ठीक है। और इसको सही कैसे किया जाता है, अंडर वाइंडिंग करो या फिर ओवर वाइंडिंग करो। अंडर वाइंडिंग का मतलब क्या होता है, सुपर पॉजिटिव सुपर कॉइलिंग को सही करना, और ओवर वाइंडिंग का मतलब क्या होता है, निगेटिव सुपर कॉइलिंग को सही करना। Of circular DNA double strand, double stranded DNA generate super coils only when it does not have any of the following. तो क्या ही है भाई, अब कौन करता है, टोपोआइसोमरेज करता है, क्या करता था, निक लगाता था, ये सिंगल में लगाएगा, डबल में लगाएगा, क्या लगाएगा, निक लगाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, निक लगाएगा, ठीक है। अगला सवाल, An experiment involved formation of RNA DNA hybrid. Which of the following enzyme could be utilized to degrade only the RNA strand from the RNA DNA hybrid? पढ़ के आए हैं RNase H, ठीक है। चलो आगे। If a completely radioactive double stranded DNA molecule undergo two rounds of replication in a non-radioactive medium, what will be the radioactive status of four resulting molecule? इसका क्या हो जाएगा, पढ़ लेते हैं इसको एक बारी थोड़ा सा। क्वेश्चन समझे कि नहीं, देखो पढ़ो दोबारा पढ़ो। If a completely radioactive double stranded DNA molecule undergo two round of replication, ठीक है, दो राउंड ऑफ replication हुआ in a non radioactive medium, non radioactive medium में करता है, what will be the radioactive status of the four resulting molecule. आपने अभी हमने सेमी कंजर्वेशन मेथड पढ़ा था, जो वीडियो ना सेमी कंजर्वेशन मेथड पढ़ा था, थोड़ा सा देखोगे समझ में आएगा। देखो ये दो स्ट्रैंड, इसको तुम क्या करोगे, हेलिकेस का यूज होगा और हेलिकेस के यूज से क्या हो जाएगा, सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट होगा। मैं डायरेक्ट अलग अलग लिखती हूँ, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट हुए। अभी जो ये है, अगला जो बनेगा वो डॉटर स्ट्रैंड बनेगा, अगला जो बनेगा वो डॉटर स्ट्रैंड बनेगा। इस तरीके से ये पेरेंटल है, ये डॉटर है, ये पेरेंटल है, ये डॉटर है। अब भाई इससे कितने बनेंगे देख लो, चार बनेंगे। तो इस वाले से नया बनेगा, इस वाले से नया बनेगा। तो पहला तो ये पेरेंटल था और एक नया बन गया। अब यहाँ पर एक नया भी था और दूसरा भी नया बन गया। सेम कंडीशन यहाँ पर भी है, सेम कंडीशन यहाँ पर। इस, अच्छा इसको यहाँ लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर भी एक पेरेंटल था, एक दूसरा आ गया, और ये जो दूसरा वाला था इसके साथ दूसरा आ गया। समझ समझ पा रहे हो? देखो थोड़ा सा, थोड़ा सा अगर क्लियर हो रहा हो, सेमी कंजर्वेशन वाला मेथड अगर तुम्हारे दिमाग में है तो शायद अच्छे से समझ में आएगा। ये है डीएनए डबल स्ट्रैंड। आप इसको क्या करोगे बताओ, सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट करोगे। ये पेरेंटल, ये नया बन गया, ये वाला पेरेंटल, ये नया बन गया। अब इससे दो बनाओगे तब भी तो सेम केस, एक इससे बनेगा, एक इससे बनेगा, एक इस वाले से बनेगा, एक इस वाले से बनेगा। तो लिख लो, एक पेरेंटल वाला, ये नया बना था पहला पुराना, यहाँ पर जो नया बना था वो, और ये सेकंड स्ट्रैंड बन गया। मतलब इसको ध्यान से देखोगे तो तुमको एक स्ट्रैंड पुराना पेरेंटल और एक स्ट्रैंड नया दिख रहा है, और इसमें इस वाले के लिए तो ये पेरेंटल है, लेकिन यहाँ देखोगे तो ये नया ही होगा। ध्यान से समझे। अब इसी चीज़ को फॉलो करते हुए तुमको ये सवाल लगाना है कि बताओ ऐसा क्या हुआ, दो राउंड ऑफ REPLICATION हुए हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा। देखो, half the number of molecule contain no radioactivity. करके देखना है इसको, ना समझ में आए तो मुझे कमेंट कर देना, मैं इस क्वेश्चन को दोबारा बताऊंगी, ठीक है। Okay, next question. In E coli mismatch during replication is corrected by the mismatch repair. अगर आपने रिपेयर पढ़ा है तो, तो आपको आता होगा, नहीं पढ़ा है तो भी आता होगा, सिंपल है यार। For this the, uh, M M R protein differentiate between the parent and daughter strand by, किसके थ्रू आप पेरेंटल स्ट्रैंड और डॉटर स्ट्रैंड को पता लगा सकते हैं। अभी हम लोगों ने एक सैम पढ़ा था, S adenosyl methionine methyl transferase. वो क्या करता है ना, वो पेरेंटल जो स्ट्रैंड होता है ना उसको मिथाइलेट कर देता है, वो मिथाइल ट्रांसफर कर देता है, और इस वजह से हम पेरेंट और डॉटर स्ट्रैंड में पता लगा लेते हैं। तो इसका आंसर जो हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा ये कि identified, one second, identified the methylation on the parent strand. याद रखेंगे पेरेंट स्ट्रैंड पे मिथाइलेशन होता है, इससे हम पता लगा लेते हैं, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल है हमारा the natural primer for reverse transcriptase in RNA tumour virus is. इसका सिंपल सा आंसर है कौन, टी आर एन ए। बहुत ही इंपॉर्टेंट और सबसे सिंपल आंसर था इसका कि जो नेचुरल प्राइमर होता है reverse transcriptase in RNA tumour virus, उसके लिए कौन हो जाएगा, टी आर एन ए, ठीक है, ये याद रखना। अगला सवाल, When the DNA is extracted from the bacterial cell and analyzed for base composition, it is found that the 38% of the base are cytosine. What percentage of base of adenine? इस सवाल को मैं आपको होमवर्क में दे रही हूँ, अगर आप इस सवाल को लगा लेते हैं तो आप मुझे आंसर जो है इस सवाल का कमेंट कर दीजिए। सो, आज के लिए हम लोगों ने देखो 20 क्वेश्चंस लगाए हैं। अगर हम पर डे 20 क्वेश्चन भी लगाते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत जल्दी आपके मोस्ट ऑफ टॉपिक्स के pyqs कवर हो जाएंगे। सो प्लीज़ गाइज आप मुझसे जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही REPLICATION PART-2 पे जो भी रिमेनिंग जो क्वेश्चन है हम उस पर बात कर लेंगे। So thank you so much guys. अगर आपको ये पसंद आया वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा और हाँ अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दीजिए, और अगर जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much, bye bye.